Hello, welcome to UrAkadmi. आज UrAkadmi पे हम एक बार फिर से आपके लिए एक हिंदी और उर्दू में Lecture लेके आए हैं। आज हम जिस पोएम की बात करेंगे वो Judith Wright की लिखी हुई पोएम है bullocky. हम ऑलरेडी Judith Wright की एक और पोएम पे Lecture दे चुके हैं UrAkadmi पे, बोरारिंग, और इसलिए आज के Lecture में हम Judith Wright के बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे। अगर आपको बोरारिंग के बारे में जानना है या बोरारिंग पे Lecture देखना है तो आप इस लिंक को क्लिक कीजिए। अगर आपको इंग्लिश में Lecture देखना है बोरारिंग पे तो इस लिंक को क्लिक कीजिए। हमारी UrAkadmi पे जो मैक्सिमम लेक्चर्स हैं वो इंग्लिश लैंग्वेज में है, वो आप देख सकते हैं। If you want to watch the lecture in English language you can check out this link. और अगर आप Judith Wright के बारे में जानना चाहते हैं तो आप इस लिंक को देख सकते हैं। So we have got a lot of stuff at UrAkadmi, लेकिन आज का जो हमारा Lecture है वो सिर्फ bullocky को लेके होगा। तो आइए bullocky के बारे में जानते हैं, और इस पोएम को पढ़ने से पहले हम इस पोएम का कॉन्टेक्स्ट समझने की कोशिश करेंगे। और जैसा कि अगर आपने बाकी लेक्चर्स हमारे Judith Wright को लेके देखे होंगे तो आपको मालूम होगा कि जो Judith Wright है वो जो नेटिव ऑस्ट्रेलियंस हैं, जिनको एबोरिजिनल्स भी कहा जाता है, उनको लेके काफ़ी इसने लिखा है। या यूं कहिए कि Judith Wright जो है उसने आवाज़ उठाई थी नेटिव नेटिव ऑस्ट्रेलियंस को लेके, जो वहाँ पे बरसों से रह रहे हैं, उनके कल्चर को प्रमोट करने की कोशिश की, उनके राइट्स को प्रमोट करने की कोशिश की, उनको प्रोटेक्ट करने की कोशिश की। Judith Wright और बाकी भी बहुत सारे पोइट्स और जो सोशल एक्टिविस्ट्स हैं Australia में, उन्होंने एक मिशन बना लिया कि वो ये जो नेटिव ऑस्ट्रेलियंस है इनके कल्चर को प्रिवेंट करेंगे। और अगर आप बोरारिंग पढ़ें, बोरारिंग आपने सुना है, Lecture हमारा देखा है, तो आपको मालूम होगा कि जो बोरारिंग है वो भी उन्हीं नेटिव्स के ट्रेडिशन का, कल्चर का एक पार्ट है जिसको प्रोटेक्ट किया, जिसको प्रिजर्व किया, Judith Wright ने प्रिजर्व करने की कोशिश की। अब आज की पोएम bullocky है, तो ये पोएम किसके बारे में है सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं। अगर आप इसका टाइटल देखें तो वो bullocky है। अब bullocky क्या है? Bullocky दरअसल बुल कार्ट के ड्राइवर को कहते हैं। अब बुल कार्ट क्या है? वो गाड़ी जिसको बैल चलाता है। पुराने ज़माने में हमारे यहाँ होते थे वो, आपने टांगा देखा होगा जिसको घोड़ा चलाता है, लेकिन बुल कार्ट जो होता था उसको बैल चलाता था। तो उसका, उस बैल वाली गाड़ी को चलाने वाला जो होता था उसको bullocky कहते हैं। अब आप सोच रहे होंगे क्या ये पोएम उसके बारे में है, वो जो बुल कार्ट का ड्राइवर है? नहीं, तो मैं आपको बताता चलूं कि ये पोएम उसके बारे में नहीं है, लेकिन इसका टाइटल उसके बारे में है। ये पोएम बेसिकली यूरोपियन पायनियर्स के बारे में है। कौन लोग? वो लोग जिन्होंने Australia को डेवलप किया, इनिशियल स्टेज में जिन्होंने फाइट की, जो जो लड़े, जिन्होंने मेहनत की, जिन्होंने एफर्ट्स लगाए Australia को एक खूबसूरत सरजमी बनाने को, या यूरोप आ, को डेवलप करने में जितने भी पुराने लोग गुजरे हैं, जिन्होंने अपनी जिंदगियां लगाई हैं, उन लोगों के बारे में होगी। अब आप थोड़ा कंफ्यूज हो रहे होंगे कि वो लोग और ये बुल कार्ट का ड्राइवर ये सब क्या है। तो ये ऐसा है कि जो Judith Wright है वो bullocky के ड्राइवर को रिप्रेजेंट कराएगी उन लोगों को, या आप यूं कहिए कि जो bullocky है वो रिप्रेजेंट करेगा ऑस्ट्रेलियन पाइनियर्स को। अब आपके जहन में, माइंड में एक और ख्याल आ रहा होगा कि भाई बुल कार्ट का ड्राइवर जो कि एक आम सा आदमी है, एक गरीब ही होगा, बेशक एक गरीब किस्म का शख्स होगा, उसको इतने बड़े महात्माओं के साथ कैसे कंपेयर किया जा रहा है। आप यूं समझिए कि हम हिंदुस्तान के कॉन्टेक्स्ट में अगर बात करें तो लाल बहादुर शास्त्री, महात्मा गांधी, भगत सिंह जैसे लोगों को रिप्रेजेंट कराएं एक बुल कार्ट के ड्राइवर को, तो आप कहेंगे ये कौन सा कंपैरिजन है, ये कैसा कंपैरिजन है, ये उनको कैसे रिप्रेजेंट करेगा। तो हम पहले ये समझाते चलें आपको कि वो उसको कैसे रिप्रेजेंट करेगा। तो बेसिक जब हम इस पोएम को पढ़ेंगे उसमें एक बेसिक आइडिया है, वो क्या है कि जो ये जो पाइनियर्स थे, पुराने लोग जिन्होंने Australia को बनाने में इतना काम किया, उन्होंने मेहनत की, उन्होंने एफर्ट्स लगाए, और उनके जो एफर्ट्स थे उनके पास रिसोर्सेज बहुत कम थे। आप बात समझ रहे हैं ना। और उन कम रिसोर्सेज में उन्होंने कम खाया, कम पिया, कम जिंदगी जिए, सारी अपनी जिंदगी जो है वतन को, देश को बनाने में लगा दी, ठीक है ना। तो उन्होंने मेहनत की, उस मेहनत के बदले वो अमीर नहीं हुए। अब जो ये बुल कार्ट का ड्राइवर है ये भी बहुत मेहनत करता है, ये भी बहुत एफर्ट्स लगाता है। तो बेसिकली जो सिमिलैरिटी होगी इन दो लोगों के बीच में वो किस में होगी? इनके एफर्ट्स में, जो ये एफर्ट्स लगाते हैं काम करने में। और इनका जो रिवार्ड होता है वो बहुत कम होता है। इनको आ, आ, आज की तरह थोड़ी ना रिवार्ड्स दिए जाएंगे, नोबेल प्राइज़ दिए जाएंगे, बहुत सारी पैसे दिए जाएंगे, एक आलीशान मकान दिया जाएगा, महल दिया जाएगा, बड़े बड़े हेलीकॉप्टर्स दिए जाएंगे। ऐसा तो उन लोगों को नहीं मिला ना। बुल कार्ट के ड्राइवर को भी नहीं मिलता। लेकिन बुल कार्ट का ड्राइवर कितनी मेहनत करता है, कितनी एफर्ट्स लगाता है, इसी तरह के एफर्ट्स जो हैं वो पाइनियर्स भी लगाते थे। इसलिए ये जो बुल कार्ट का ड्राइवर है bullocky, वो रिप्रेजेंट करेगा यूरोपियन पाइनियर्स को। और इस पोएम में Judith Wright आपको उन लोगों के एफर्ट्स के बारे में बताएगी। तो ये है कॉन्टेक्स्ट इस पोएम का। I hope कि आपको समझ में आ गया हो कि ये bullocky कौन है, ये किसको रिप्रेजेंट करेगा। इसको समझने के बाद अब हम आते हैं इस पोएम के टेक्स्ट पे। कॉन्टेक्स्ट के बाद टेक्स्ट, हम पहले टेक्स्ट पढ़ेंगे और उसके बाद लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करेंगे इस पोएम को कि इस पोएम में इस पोएम में Judith Wright क्या कहती है। आपकी स्क्रीन पे text. Beside his heavy shouldered team, thirsty with drought and chilled with rain, he withered all the striding years, till they ran widdershins in his brain, till the long solitary track etched deeper with each lurking load, were populous before his eyes, and fiends and angels used his road. All the long straining journey grew a mad apocalyptic dream, and he, old Moses, and the slaves, his suffering and stubborn team. Then in his evening camp, beneath the half-light pillars of the trees, he filled the steepled coon of night with shouted prayers and prophecies, while they passed camp While past the campfire's crimson ring, the stark, stark darkness cupped him round, and centuries of cattle bells rang with their sweet, uneasy sound. Grass is across the wagon tracks, and plough strikes boon beneath the grass, and vineyards cover all the slopes where the dead teams are used to pass. O vine, grow close upon that boon and hold it with your rooted hand. The prophet Moses feeds the grape, and fruitful is the promised land. ये था टेक्स्ट पोएम bullocky का। अब हम इस सेक्शन में इतना ही, चूंकि ये लंबी पोएम होगी तो हम एक Lecture जो है वो बहुत लंबा नहीं लेके चलेंगे। ये Introduction थी इस पोएम को लेके और इसका टेक्स्ट था। अगला इसका पार्ट देखने के लिए इस वीडियो पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।